Hi students, take out your Hindi Balgeet Mala भाग दो and open page number one eight eighteen. तो बच्चों, इसके पहले हमने शेर, किसका हाथी, देखो एक डाकिया आया, फूल, ये सारे पोएम्स पढ़े थे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं ऊंट, इस पोएम के बारे में। तो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको ऊंट के बारे में कुछ बातें बता देता हूँ। बच्चों, ऊंट ये प्राणी रेगिस्तान में पाया जाता है। रेगिस्तान मतलब जहाँ पर मिट्टी ही मिट्टी हो, okay, as like in picture, आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है यहाँ पर ये जो मिट्टी है, ये इस जगह को हम रेगिस्तान कहते हैं। मोस्टली ये जगह राजस्थान में पाई जाती है, ओके, जहाँ पर पानी की बहुत ही कमतरता होती है, उस जगह को हम रेगिस्तान कहते हैं। तो बच्चों, ऊंट के पाँव लंबे होते हैं, उसकी नेक जो गर्दन है वो भी लंबी होती है, उसकी पूंछ जो होती है वो छोटी होती है, और वो बिना पानी का भी एक दो दिन रह सकता है, इस ऐसे इसकी कैपेसिटी होती है। और साथ ही में उसके जो पैर है वो लंबे होने के बावजूद वो रेगिस्तान में सबसे तेज दौड़ने में नंबर वन होता है। तो बच्चों, चलो अब हम पोएम की ओर बढ़ते हैं। ऊंट, लंबी गर्दन छोटी पूंछ, रेगिस्तान का देखो ऊंट। उसे क्या कहा गया है यहाँ पर? रेगिस्तान का ऊंट, ओके। लंबी लंबी टांगे उठाता, रेत के ऊपर दौड़ा जाता, कई कई दिनों नहीं पानी पीता, रेगिस्तान का जहाज कहलाता। तो बच्चों, उसकी लंबी लंबी टांगे होती है, इसलिए वो रेत पर छलांगे लगाकर दौड़ता है, और साथ ही में वो कई दिनों तक बिना पानी के भी रह सकता है, इसलिए उसे क्या कहा गया है? रे, रेगिस्तान का जहाज, ओके। तो बच्चों, ये पोएम आपको लर्न करने हैं और रिकॉर्ड करने हैं और फिर मुझे सेंड करने हैं, ओके स्टूडेंट्स। छोटी सी पोएम है, अच्छी पोएम है, इसे ठीक से आप याद करो।